आपके जीले नालंदा में पहली बार हो रहा है नालंदा केट्स फाशन शो प्रेजेंटेट बाइ स्टूडियो धूप छाओं अब छूटे बच्ची भी दिखाएंगे अपने हुनर का जल्वा तो देड़ ना करें आज ही केट्स फाशन शो के लिए अपने बच्चों को रेजिस्टर करवाएं रेजिस्टेशन के लिए कॉल करें 7654959305 रेजिस्टेशन लाइन 24 घंटे चालू है यातायाद नियमो का अनुपाले नहीं करने वाले बाइकर्स और चालक से अमनालंदा पुलिस सकती से निप्टेगी बत और जिर्माने के रूप में वसूला जाएगा मोटी रखम पुलिस के द्वारा लोगों को यातायात के नियमों का पालन कराने के लिए जिर्माना भी वसूला जाएगा उन्होंने कहा कि पुलिस का मकसद जिर्माना भी सूला नहीं वल्कि उन्हें दुरगटना से बचाना है ताकि लोग पूरी तरह यातायात नियमों का अनुपालन करें जिससे वो सुरक्षित रह सके केंद्रिये पडिवहन ओम राजमार्ग मंत्राले भारत सरकार के निर्देशान उशार तिनांक 18.1.2021 से 17.2.2021 तक सरक्षुरक्षा माह मनाया जना निर्धारित हुआ है इस सरक्षुरक्षा माह के असर पर नालंदा पुलिस द्वारा लोगों को सरक्षुरक्षा के नियमों का पालन करने यातायात के नियमों का पालन करने के लिए जागरूक करना और यातायात के नियमों का सक्ति से अनुपालन कराने का निर्दने लिया गया है लोगों में जारगजुगता फैलाने के उद्धेसे से COVID-19 के प्रोटोकॉल का पालन करते हुए हर माध्यम से हम लोगों में यह बात पहुचाने का प्रयास करेंगे कि यातायात के नियमों का पालन करने हेलमेट पहनने, सीट बेटर लगाने, ट्रिपल लोडिंग नहीं करने, उभर स्पिडिंग नहीं करने से उनकी जान बचती है उनकी सुरक्षा होती है यह समझाने का प्रयास किया जाएगा लेकिन इसी समय यातायात के नियमों का पालन नहीं करने वालों के बिरुत सक्ति से अधिक्तम फाइन करते हुए सक्ति से भी यातायात नियमों का नुपालन कराया जाएगा नलंदा पुलिश सभी के सुरक्षा चाहती है कि किसी के साथ किसी तरह की दुरघटना नहीं हो नलंदा जिला में दुरघटना की घटना बहुत अधिक हो रही है motorcycle दुर्गटना में मृत्वों की संख्या अधिक्तम वैसे लोगों की होती है जो helmet का प्रयोग नहीं करते हैं तो हम लोगों को ये समझाने का प्रयास करेंगे, नालंदा पूलिस लोगों को ये समझाने का प्रयास करेंगी कि आप अगर motorcycle से चलते हैं तो हेलमेट पहने, ट्रिपल लोडिंग नहीं करें, पीछे बैठे हुए पैसेंजर को भी हेलमेट पहना आए, अगर फोली विलर से चलते हैं, तो आप सिल्ट बेल्ट का उप्योग करें, ओपर हस्पिटिंग नहीं करें, ओवर टेक का प्रयास नहीं करें.